Hello everybody and welcome back to this amazing platform of Law Wallah. I'm your law mentor Isra Khan और आज की वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो answer writing में स्ट्रगल कर रहे हैं, अभी तक के स्टार्ट ही नहीं करा है, करें तो कैसे करें और लिखें तो क्या लिखें। देखिए, आपकी इस जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी में ये mains answer writing है जो आपको मेरिट में वहां ले जाएगी और यही mains answer writing है जो आपको मेरिट में यहां पे लेके जाएगी, या फिर आप मेरिट लिस्ट में होगे ही नहीं। तो mains answer writing, before hopping on into the video, जिन्होंने स्टार्ट नहीं किया है, आपसे मेरी विनती, आपसे मेरा रिक्वेस्ट ये है कि आज अभी इसी वक्त से mains answer writing शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपका ये है डिसाइडिंग फैक्टर। अब mains answer writing में क्या लिखना है, कब लिखना है, क्यों लिखना है और कितना लिखना है, it differs, it is a deep big concept जिसको हो सकता है हम इस वीडियो से कवर ना कर पाए, लेकिन इस वीडियो से आपको क्या मिलने वाला है, इस वीडियो से आपको वो सारे पॉइंटर्स, वो सारे फैक्टर्स मिलने वाले हैं जो आपकी mains answer writing में अगर नहीं है तो आप कर रहे हो लैक और आपको उसके ऊपर करना है focus. So let us just start off. हम जानते हैं अच्छे से कि respective state public service commissions हैं जो इस पीसीएसजे के एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराते हैं, लेकिन मेरा मोटिव ये है आपको बताने का कि irrespective of the public service commissions, अगर आप लॉज को देखेंगे, अगर आप मेजर और माइनर लॉज को भी देख लीजिए, अगर ये जो प्रॉपर डिवीजन है इसको करने के बाद भी there is a set pattern of the examiners irrespective of the state public service commissions, वही क्वेश्चंस हैं जो रिपीट किए जाते हैं। तो मेरा पहला आपसे विनती, पहली रिक्वेस्ट आपसे ये है कि you examine कोई भी law अगर आप उठा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईपीसी उठा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप सीपीसी उठा रहे हैं, बता दीजिए कौन सा पब्लिक सर्विस कमीशन है जो रेस जुडिकाटा पे क्वेश्चन नहीं पूछता, जो रेस सबजुडिस पे क्वेश्चन नहीं पूछता, जो ये नहीं पूछता है कि रिजेक्शन ऑफ प्लेंट कब होता है। So there is a set pattern of the question जो हर एक पब्लिक सर्विस कमीशन में आपको देखने को मिलेगा। So irrespective of the state you are targeting, when you are preparing for mains examination, you have to have a clear outlook कि आपको इस तरीके से answer writing करनी है, आपको इस तरीके से क्वेश्चंस को आंसर करना है और आपको खुद से चीजों को इंटरप्रेट करके आपको अपनी लैंग्वेज में फॉर्मुलेट करना है, because answer writing is what it is an art. जो बच्चे ये कोशिश करते हैं कि हम कॉपी कर लें, अरे उसने क्या आंसर लिखा, नहीं लिख पाओगे आप। क्यों? क्योंकि वो आपको खुद इवैल्यूएट करना है। जो आंसर मेरे लिए अच्छा हो सकता है, हो सकता है जो, जो अदर एग्जामिनर्स हैं या मेरा दोस्त है, मेरी बहन है, उसको अच्छा ना लगे। क्यों? क्योंकि इट इज, इट डिफर्स। आपका इवैल्यूएशन डिफर करता है और आपकी answer writing आपकी खुद की होनी चाहिए। It is your innovation. Moving forward, अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे पीसीएस जे एग्जामिनेशन के स्टेजेस की, तो प्रीलिम्स, mains और, अ, ये जो आपका इंटरव्यू होता है वो होता है। अगर हम लोग बात करें mains एग्जामिनेशन की, तो mains एग्जामिनेशन ही आप नाम से ही समझ में आ रहा होगा, यही है जो आपकी मेरिट बनाता है। तो इसमें आपको स्कोर करना बहुत जरूरी होता है। प्रीलिम्स तो आप जानते हो ये ऑब्जेक्टिव बेस्ड होता है और ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है। और सिमिलरली पर्सनल इंटरव्यू जो होता है आपका इंटरव्यू मैक्सिमम 180 ऐसी स्टेट्स के अंदर इसी तरीके से ये इंटरव्यू की मार्किंग होती है। mains बहुत इंपॉर्टेंट होता है और mains के अंदर आप देखोगे कई सारे, देखिए यहाँ पे हम क्यूमुलेटिवली सारे स्टेट judiciary exams को यहाँ पे बता रहे हैं। तो mains एग्जामिनेशन में आप देखोगे या तो लैंग्वेज का पेपर होता है जो आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है, आपका जीके का, जैसे यूपी का एग्जाम्पल लीजिए, बिहार का एग्जाम्पल ले लीजिए, वहां पे, अ, जीके और जीएस का एक पूरा पेपर होता है। उसी तरह से यूपी में भी अब अमेंडमेंट कर दिया गया है, वहां पे भी आप देखोगे हिंदी लैंग्वेज का पेपर होने लगेगा, पहले इंग्लिश का होता था। तो वो स्टेट वाइज डिफर करता है, लेकिन हाँ मैक्सिमम स्टेट्स के अंदर ये होता है कि आपको ऑप्शन दिया जाता है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको mains के अंदर चूज करने हैं, तो दैट यू कैन डू. तो mains में आप ऑप्शनल को चूज कर सकते हो। अब सवाल ये है कि मैम ये ऑप्शनल को कैसे चूज किया जाए। एक क्वेश्चन ये होता है कि मैम मेरा एक्सपर्टाइज जिस सब्जेक्ट में है क्या मैं वो चूज करूं। एक यहाँ पे क्वेश्चन होता है कि मैम लोग कहते हैं कि जैसे मान के चलिए फैमिली law का एग्जाम्पल ले लीजिए, फैमिली law में ज्यादा मार्क्स नहीं मिलते हैं तो फैमिली law को ऑप्शनल में चूज करें या नहीं, कहीं कहीं पे फैमिली law होता ही नहीं है। तो इन सारे सवालों का जवाब ये है कि आप जिस पर्टिकुलर law से फेमिलियर हैं, जिस पर्टिकुलर law को आप अच्छे से, जिसका आंसर आप लिख पाओगे, आप अच्छे से अपने आप को एक्सप्रेस कर पाओगे, आपने इतना इनफ वो law पढ़ा हुआ है तो आप उसको चूज कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने कोई ऐसा law है जो नहीं पढ़ा है, क्या आप उसको ऑप्शनल में चूज कर सकते हैं? जी हाँ, आप उसको भी ऑप्शनल में चूज कर सकते हैं, but if you have enough time to study it. बिल्कुल आपका सर पे आपका mains है तो आप ऑप्शनल वो मत चूज करिएगा जो उसको आपने अभी तक के टच नहीं करा है। So you have to rely on that subject which you have already covered और कंप्लीटेड। तो ये बात हो गई आपके mains की। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि एक परफेक्ट आंसर क्या होता है, क्या कोई परफेक्ट आंसर होता है या नहीं होता है। देखिए मैं आपको बता दूं, जैसे अभी मैंने आपको बताया, परफेक्ट आंसर जैसा कुछ भी नहीं होता है। It differs on person to person. हो सकता है वो आंसर मेरे लिए बेस्ट हो लेकिन अदर पर्सन के लिए नहीं हो, नहीं हो वो उतना अच्छा। तो mains answer writing के अंदर आपको ये चीज जरूर मेंशन करनी है कि जो एक सेट पैटर्न है, जो फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आप आंसर लिखो। उस क्वेश्चन के अंदर जितने भी पार्ट्स हैं वो आपने अपने आंसर के अंदर कंप्लीटली लिखे हो, वो मेंशन होने चाहिए। और अल्टीमेटली एक ही चीज है जो आपको हेल्प करेगी और वो है प्रैक्टिस। जितना प्रैक्टिस आप करेंगे, डेली दो आंसर्स को प्रैक्टिस करिए, और ये जो प्रैक्टिस है ये एटलीस्ट आपकी पांच से छह महीने आपने mains की answer writing practice करी हो।
At least three to four months तो होना ही होना चाहिए, तब जाके आप आंसर राइटिंग में कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर हो पाओगे। आंसर राइटिंग में क्या है, हो सकता है आपने एक आंसर लिखा, आपको लग रहा है ठीक है, फिर से जैसे रेस जुडिकाटा का आपने टॉपिक उठाया, आपने एक आंसर लिखा, उसके बाद आपको फिर से उसके ऊपर प्रयास करना है, फिर से प्रैक्टिस करनी है और उसको दोबारा लिखना है, दोबारा लिखना है, चार बार लिखना है, पांच बार लिखना है, जितनी बार आप अपने आप को बेटर कर सकते हो। इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे प्रैक्टिस ही है जो आपको परफेक्ट बनाएगी mains answer writing में। तो आपको बार बार प्रयास करना है, बार बार प्रैक्टिस करनी है, बार बार कोशिश करनी है कि आपका आंसर गुड, बेटर और बेस्ट हो जाए, ठीक है। और उसको इवैल्यूएट कराइए, किससे इवैल्यूएट कराइए, हमसे इवैल्यूएट कराइए, अपने सीनियर्स से इवैल्यूएट कराइए, अपने पेरेंट्स से इवैल्यूएट कराइए, अपने, अपने जो सिबलिंग्स हैं उनसे इवैल्यूएट कराइए, अपने टीचर्स से इवैल्यूएट कराइए। तो हम सब आपके लिए, आप हमसे इवैल्यूएट कराइए और इसके लिए हम प्रयास भी कर रहे हैं। आपको law wallah पे मिलेगा इवैल्यूएशन और mains answer writing सब कुछ आपको मिलने वाला है। You have to stay tuned for that. But perfect answer जैसा कुछ नहीं होता है। What you have to do is practice good, better, best होने के लिए। चलिए आगे आ जाइए। उसके बाद what is the basic format. देखिए आपके आंसर के अंदर there have to be three things that has to be mentioned. सबसे पहले आप अपने आंसर में एक इंट्रोडक्शन देंगे, उस पर्टिकुलर टॉपिक जिससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है आपको उसका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपकी नॉलेज के अकॉर्डिंग उसको इंट्रोड्यूस करना है, उसकी मीनिंग के साथ आप कर सकते हो। आप एक मैक्सिम, एक मैक्सिम लिख सकते हैं, आप कोई कोट मेंशन कर सकते हैं, किसी कोट को आप मेंशन कर सकते हैं। क्या बताएगा वो कोट? वो कोट उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड उसका क्या एसेंस है उसको एक्सप्लेन करेगा, ठीक है। उसके बाद आपके आंसर के अंदर क्या होगा, आपके आंसर के अंदर होगी मेन बॉडी। क्या होती है मेन बॉडी? मेन बॉडी के अंदर आप प्रोविजन मेंशन करेंगे, जो भी सेक्शन कोई भी आर्टिकल पूछा गया है वो आपको मेंशन करना है। आपको केस लॉज मेंशन करने हैं, कौन सा केस लॉज उस पर्टिकुलर प्रोविजन के अकॉर्डिंग रेलेवेंट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी ऐसा हाई कोर्ट का जजमेंट भी मेंशन करना है जो मान के चलिए कोई डिसेंटिंग ओपिनियन या कोई डिफरेंट ओपिनियन है वो जरूर मेंशन करना है, जो डिफरेंट व्यू होता है। और लास्टली अगर कोई करंट डेवलपमेंट हुआ है, कोई भी करंट डेवलपमेंट हुआ है वो आपको अपने मेन बॉडी के अंदर मेंशन करना होगा। लास्टली अपने आंसर को आप कैसे एंड करेंगे? You will be ending your answer with a conclusion. How will you end? You will be ending your answer with a conclusion. What will be a conclusion? The conclusion या तो फिर आपका खुद का ओपिनियन होगा, या तो आपका खुद का ओपिनियन होगा which always has to be, which always has to be neutral. आपका ओपिनियन हमेशा क्या रहेगा, न्यूट्रल रहेगा। उस पर्टिकुलर टॉपिक से मान के चलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया है, यूसीसी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया है, तो यहाँ पे आप उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, उससे रिलेटेड आर्टिकल 44 को बताएंगे, अन्य प्रोविजंस को बताएंगे, बताएंगे कैसे पर्सनल लॉज एग्जिस्ट कर रहे हैं, और उसके बाद आप एक कंक्लूजन देंगे जहां पे आप ना तो ये बता सकते हैं कि ये पॉजिटिव है और ना तो ये बता सकते हैं कि नेगेटिव है। तो आपको क्या बनाना है, एक बे-, एक बैलेंस्ड अप्रोच बतानी होगी। तो अपना ओपिनियन देंगे और उसके बाद आप प्रोविजंस के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बता के, बता के आप कंक्लूड कर सकते हैं। ये एक बेसिक फॉर्मेट है जहां पे आपका कोट होना चाहिए, मैक्सिम होनी चाहिए, प्रोविजन केस लॉ सेक्शंस होने चाहिए और लास्टली आपका उस पर्टिकुलर टॉपिक में क्या ओपिनियन है वो प्रेजेंट और मेंशन्ड होना चाहिए। मूविंग फॉरवर्ड, अब यहाँ पे पूछा जाता है कि भाई किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशन में। तो एक तो मैंने आपको बता दिया there is a set pattern, set pattern अगर कॉमन इंटेंशन का क्वेश्चन आईपीसी में पूछा जा रहा है तो वो पूछा जाएगा, अगर रेस जुडिकाटा पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो पूछा जाएगा, फैमिली law में अगर सोर्सेज के ऊपर क्वेश्चन आ रहा है तो वो आएगा ही आएगा, एविडेंस पे रेस जेस्टे पूछा जा रहा है तो वो पूछा जाएगा, irrespective of the state you are targeting. तो आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास एक लिस्ट तैयार होनी चाहिए, उस लिस्ट के अंदर subject wise, topic wise, subject wise, या तो आप एक बुक परचेज कर लीजिए, आप एक बुक परचेज कर लीजिए अगर आपको बुक से रिलेटेड, यानी कि इस तैयारी में आपके पास कौन-कौन सी बुक्स होनी चाहिए मेन से रिलेटेड, हर स्टेट से रिलेटेड, तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना सकती हूँ। तो सब्जेक्ट स्पेसिफिक, टॉपिक स्पेसिफिक होना चाहिए आपका जो क्वेश्चन फॉर्मेट है, और उसके साथ ही साथ सब टॉपिक्स, सब टॉपिक्स भी रेडी होने चाहिए। क्या होते हैं सब टॉपिक्स? अगर सेक्शन 11 सीपीसी, तो ये हो गया आपका RJ, that is res judicata. इसके बाद सीआरजे भी आएगा, that is constructive res judicata, that is explanation 4 to section 11। तो सब टॉपिक्स भी आपके रेडी होने चाहिए। इसी प्रकार का सेट पैटर्न है जिसको बार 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 ऑन रिपीटेशन पूछा जाता है। अगर मैं यूपीएससी का एग्जाम्पल ले लूं, यूपीएससी में आईपीसी में मैंने खुद देखा हुआ है, आईपीसी में वही क्वेश्चंस माय डियर फ्रेंड्स, वही क्वेश्चंस साल दर साल, वही घिसा पटा पैटर्न जिसको पूछा जाता है। करंट डेवलपमेंट हुआ उसको उसके अंदर पूछ लिया जाएगा और वो आपका वैसे भी तैयार होना चाहिए। जो भी करंट डेवलपमेंट हुआ है, कोई भी अमेंडमेंट यहाँ पे आपको याद रखना है, आपकी मेन बॉडी के अंदर मेंशन होना चाहिए। अगर कोई अमेंडमेंट हुआ है, अगर कोई बिल पास हुआ है, अब यहाँ पे उत्तराखंड में बिल पास हुआ है, आपको ये बताना होगा, करंट अफेयर्स इससे रिलेटेड आपको बताने होंगे। तो ये बेसिक फॉर्मेट है जो आपके आंसर में प्रेजेंट होना चाहिए। मूविंग फॉरवर्ड, अब क्या वेटेज है मैम प्रेजेंटेशन का, क्या वेटेज है मैम राइटिंग का, क्या कंटेंट की क्वालिटी मैटर करती है या कंटेंट की क्वांटिटी मैटर करती है। तो आपको मैं एक चीज बता दूं, वो जो आपने सुना होगा ना, Quality over quantity always. यही चीज एग्जामिनर्स भी लेके बैठे हैं। यूनिवर्सिटीज में आप क्या करते हो, कॉलेजेस में हमारे वहां क्या होता था, जैसे जितनी मोटी कॉपी है, जितनी मोटी कॉपी है उतना नंबर आपको मिलेगा, लेकिन ये जुडिशरी के अंदर नहीं चलेगा। जुडिशरी के अंदर क्या चलेगा, आपकी क्वालिटी चलेगी कि आपका कंटेंट कितना यूनिक है। अगर मान के चलिए mains में 500 बच्चा बैठ रहा है, 500 बच्चे में आप वो 50 बच्चे बनना चाहते हो जो टॉप में से पचास, पचासवीं रैंक लेके आए या 50 के अंदर रैंक लेके आए, तो आपका कंटेंट यूनिक तो होना चाहिए, क्योंकि सेक्शन 11 सीपीसी पे हर बच्चा लिखेगा। ये 500 बच्चे सीपीसी के सेक्शन 11 पे लिखेंगे। आप कैसे यूनिक कर रहे हो अपने आंसर को, आपका कंटेंट कितना ज्यादा प्योर है वो डिपेंड करेगा कितने मार्क्स आप स्कोर कर रहे हो। तो presentation, yes, if it, um, it relates to the presentation, yes, it does matter. You would be getting extra marks for presentation if you are highlighting your case laws, if your writing is more visible. वैसे मैं सच बताऊं तो राइटिंग का एज सच कोई असर नहीं होता है। राइटिंग ऐसे लोगों को भी देखा गया है जिन्होंने क्रैक किया है, जितनी उतनी अच्छी उनकी राइटिंग नहीं थी, ब्यूटीफुल नहीं थी और लोगों के मुकाबले। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। तो राइटिंग मैटर नहीं करती, लेकिन यस प्रेजेंटेशन डज मैटर और क्वालिटी कंटेंट की वो बहुत जरूरी है my dear friends. So you always have to focus on the quality over the quantity of the particular answer you are writing. Moving forward, अब यहाँ पे एक चीज यहाँ पे मैं बताना चाहूंगी, टॉपर्स का क्या सजेशन है mains answer writing से रिलेटेड। आप कोई भी टॉपर को उठा के देख लीजिए, चाहे आप यूपी जुडिशरी को उठा के देख लीजिए, बिहार जुडिशरी को उठा के देख लीजिए, हर एक टॉपर का एक ही कहना है और वो है पीवाईक्यूज की प्रैक्टिस। ज्यादा से ज्यादा आपको पीवाईक्यूज की प्रैक्टिस करनी है और आपको कोशिश ये करनी है कि मान के चलिए अगर मैं आपसे कहूं कि आपको मैं 15 मिनट्स का टाइम दे रही हूं और 15 मिनट के टाइम में आपको 200 वर्ड्स लिखने हैं, तो आप कितने कट्स लगाओगे? आपने देखा था ना ट्वेल्थ फेल में क्या हालात हुए थे, नहीं लिख पाओगे आप। प्रीलिम्स क्रैक हो जाएगा, प्रीलिम मास्टर बहुत हैं, आपको बहुत प्रीलिम्स मास्टर मिलेंगे, लेकिन mains मास्टरी आपको इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। तो इसीलिए आपको ये कोशिश करना है कि आप किस तरह से टाइम को मैनेज कर रहे हो। You have to manage the time. आप ये 200 शब्द लिख रहे हो, लेकिन ये जो 200 शब्द है ना, जो कोयले से हीरा तराशा जाता है, माय, माय डियर फ्रेंड्स, वो तराशे हुए आपको ये शब्द होने चाहिए। There have to be keywords, there have to be highlighted points. वहां पे आपके फ्लो चार्ट का मेंशन होना चाहिए। आपको यूनिक तरीके से आंसर लिखना है। हाउ यू यू एक्सप्लेन, जैसे मान के चलिए सोर्सेज आपसे पूछा, आपको सोर्सेज पूछा, तो आप कैसे उसको एक्सप्लेन करोगे? मॉडर्न सोर्सेज, एंशिएंट सोर्सेज, किस तरह से आपको चार्ट बनाना है ये आपके ऊपर है। किस तरह से फ्लो चार्ट बना के आपको आंसर करना है, डेफिनेटली डिपेंड्स अपॉन यू। तो these words have to be quality words, यानी कि आपने मतलब वीवीआईपी वर्ड्स होने चाहिए, तभी आप वो मार्क्स स्कोर करोगे।
तो इसी नोट पे मैं आज का वीडियो तो एंड करूंगी और आपके लिए मैं एक चीज़ बता दूं, आंसर राइटिंग के लिए, उसके इवैल्यूएशन के लिए पूरी टीम law wallah की आपके साथ है और इसके लिए हम बहुत ही जल्द जो है एक पर्टिकुलर सीरीज़ भी लेके आएंगे जिसको आप देख पाएंगे law wallah पे। तो आपको you have to be stay tuned for that. और आज का वीडियो एंड करते हैं। mains answer writing के लिए अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए, कोई भी टिप चाहिए, feel free to ask in the comment section. And कोई भी वीडियोस उससे रिलेटेड आपको चाहिए, किसी भी स्टेट स्पेसिफिक judiciary के एग्जाम के लिए, mains प्रिपरेशन के लिए आपको हेल्प चाहिए, definitely you can reach out to Law Wallah. See you guys in the next video. तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ध्यान रखिए। See you guys soon, take care and अलविदा।